StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई affordable. Women freedom fighters, story of unknown heroines of India. Welcome to study IQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, आप सबने महात्मा गांधी, भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद, लाला लाजपत राय, अशफाकुल्ला खान, जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, बाल गंगाधर तिलक जैसे अनेकों स्वतंत्रता सेनानियों के नाम तो जरूर सुने होंगे, क्योंकि इन्हीं स्वतंत्रता सेनानियों के बलिदानों की कहानी भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की गौरव गाथा का निर्माण करती है। पर कहीं ना कहीं इस गौरव गाथा में हमेशा पुरुष वर्ग का जिक्र ज्यादा रहता है। रानी लक्ष्मीबाई, मैडम भीकाजी कामा, सरोजनी नायडू, दुर्गा भाभी जैसे कुछ चुनिंदा नामों को छोड़ दिया जाए तो महिला freedom fighters की चर्चा अक्सर उतनी नहीं होती। लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि इंडियन वुमेन का independence struggle में रोल कुछ कम था, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। freedom struggle के हर मोड़ पर महिलाओं ने बढ़ चढ़कर अपना योगदान दिया था। आज हम कुछ ऐसी ही women freedom fighters की कहानी लेकर आए हैं जिनकी शौर्य गाथा को अक्सर इतिहास की किताबों में जगह नहीं मिलती। इस सफर की शुरुआत करते हैं किट्टूर की रानी चेन्नम्मा से। किट्टूर रानी चेन्नम्मा। रानी चेन्नम्मा किट्टूर कर्नाटका देश की रानी थी। ऐसा कहा जाता है कि रानी चेन्नम्मा ब्रिटिशर्स के खिलाफ हथियार उठाने वाली पूरे भारत की पहली महिला थी। यूं तो ये भारत से ब्रिटिशर्स को भगाने में सक्सेसफुल नहीं हुई, लेकिन ब्रिटिशर्स के खिलाफ किए गए उनके इस विद्रोह ने पूरे भारत की नारियों के लिए प्रेरणा का काम किया। अगर इनके जीवन की बात करें तो इनका जन्म 1778 में कर्नाटका के एक छोटे से गांव ककाती में हुआ। बचपन से ही ये अपने युद्ध कौशल के लिए जानी जाती थी। इनका विवाह किट्टूर के राजा मल्लासा राजा देसाई से हुआ और उनसे उनके एक बेटे की प्राप्ति हुई। कुछ सालों बाद उनके बेटे की मृत्यु हो गई और शायद इसी वजह से रानी चेन्नम्मा को ब्रिटिशर्स के खिलाफ जंग छेड़नी पड़ी। दरअसल ब्रिटिशर्स द्वारा डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स नाम की पॉलिसी को भारत में लागू किया गया था, जिसके तहत किसी भी भारतीय राजा की अपनी खुद की संतान न होने पर उसका राज्य ब्रिटिश एम्पायर में विलय कर लिया जाता था। यानी उन्हें अडॉप्टेड चाइल्ड को अपना उत्तराधिकारी बनाने का राइट नहीं दिया जा रहा था। इसके लिए उन्हें ब्रिटिश सरकार से अप्रूवल लेना पड़ता था, जो ज्यादातर केसेस में वो नहीं देती थी, और इस तरह ज्यादा से ज्यादा भारतीय राज्यों को हड़पने की तैयारी थी। किट्टूर राज्य के साथ भी यही होना तय था, क्योंकि उस समय किट्टूर का कोई उत्तराधिकारी नहीं था। पर रानी चेन्नम्मा और किट्टूर के लोगों को यह बिल्कुल भी मंजूर नहीं था।
उन्होंने अपने छोटे से राज्य के सभी लोगों को एकजुट किया और ब्रिटिश सरकार के खिलाफ विद्रोह शुरू कर दिया। इस विद्रोह में ब्रिटिश पुलिस के कई जवान मारे जाते हैं। जब ब्रिटिश गवर्नमेंट को मालूम चला कि एक छोटे से राज्य के लोगों ने उनके कई सारे ऑफिसर्स की हत्या कर दी है, तब उन्होंने किट्टूर पर एक बड़ी आर्मी के थ्रू अटैक करवाया। इस अटैक में भी जब रानी चेन्नम्मा और उनकी टीम की जीत होने लगी तो ब्रिटिश आर्मी ने उनके साथ छल कपट करना शुरू कर दिया। इसके तहत ब्रिटिश आर्मी रानी चेन्नम्मा के किले में घुस गई और वहाँ उनके तोपों से गन पाउडर निकालकर उसमें कीचड़ भरना शुरू कर दिया। ऐसा करने से रानी चेन्नम्मा की सभी तोप बर्बाद हो गईं और वो ब्रिटिशर्स के खिलाफ जंग में हारने लगी। रानी चेन्नम्मा को बंदी बना लिया गया और उन्हें पाँच साल तक जेल में रखा गया, जिस दौरान उनकी मृत्यु हो गई। दोस्तों, रानी चेन्नम्मा अंत में ब्रिटिशर्स से हार जरूर गईं, लेकिन एक समय के लिए उन्होंने अपनी एक छोटी सी फौज के साथ ही ब्रिटिश गवर्नमेंट को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया था। इनकी इसी वीरता से इंस्पायर होकर भारतीय महिलाओं ने ब्रिटिशर्स के खिलाफ जंग में बढ़ चढ़कर पार्टिसिपेट करना शुरू किया। रानी चेन्नम्मा के बाद हम जानेंगे बंगाल की वीरांगना Matangini Hazra के बारे में। Matangini Hazra. Matangini Hazra को बंगाली में प्यार से गांधी बुरी बुलाते हैं, जिसका मतलब होता है ओल्ड लेडी गांधी। वर्ष 1905 से ही Matangini Hazra ने भारतीय स्वतंत्रता संग्राम में हिस्सा लेना शुरू कर दिया था। आगे चलकर ये गांधी जी की आइडियोलॉजी से काफी प्रेरित हुई और उनके आंदोलनों में एक्टिवली पार्टिसिपेट किया। 1930 में सिविल डिसोबीडियंस मूवमेंट में अपनी भागीदारी देते हुए इन्होंने सॉल्ट एक्ट को तोड़ दिया, जिसके कारण ये अरेस्ट भी हुई। हालाँकि अरेस्ट होने के कुछ ही समय बाद इनको रिलीज कर दिया गया, लेकिन रिलीज होने के बाद भी इन्होंने ब्रिटिश सरकार के खिलाफ प्रोटेस्ट करना जारी रखा, जिसके कारण उन्हें फिर से ब्रिटिश सरकार ने अरेस्ट कर लिया। इस बार उन्हें छह महीने के लिए बलरामपुर जेल में बंद किया गया। जेल से रिहा होने के बाद Matangini Hazra ने इंडियन नेशनल कांग्रेस को ज्वाइन किया। इसके बाद उन्होंने श्रीरामपुर का सब डिविजनल कांग्रेस कन्फेडरेशन भी अटेंड किया। इस कॉन्फ्रेंस को रोकने के लिए ब्रिटिश गवर्नमेंट ने पुलिस फोर्स का यूज किया, जिसके कारण स्वतंत्रता सेनानियों और पुलिस फोर्स में टकराव देखने को मिला और इस भिड़ंत में Matangini Hazra भी काफी चोटिल हो गई। लेकिन घायल होने के बाद भी इन्होंने अपना पार्टिसिपेशन जारी रखा। फिर 1942 में इन्होंने मेदिनीपुर में क्विट इंडिया मूवमेंट के तहत हो रहे प्रोटेस्ट्स को ज्वाइन किया। इस मूवमेंट के तहत वो और उनके सभी साथी मेदिनीपुर को ब्रिटिश कंट्रोल से आजाद करवाना चाहते थे।
इसी मूवमेंट के दौरान 29 सितंबर 1942 को तामलुक पुलिस स्टेशन के ठीक सामने जब ये प्रोटेस्ट कर रही थीं, तब ब्रिटिश पुलिस द्वारा इन पर तीन गोलियाँ चलाई गईं, जिससे इनकी मृत्यु हो गई। जब इन्हें गोली मारी जा रही थी तब भी उन्होंने अपना साहस बरकरार रखा और मरते वक्त भी जोर जोर से वंदे मातरम बोलती रहीं। Matangini Hazra एक सच्ची देशभक्त थीं, जिन्होंने पूरे साहस और शक्ति के साथ ब्रिटिशर्स का सामना किया और भारत की आजादी की लड़ाई में एक अहम रोल निभाया। Matangini Hazra के बाद आइए अब बात करते हैं असम की बेटी और प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी कनकलता बरुआ के बारे में। कनकलता बरुआ। कनकलता बरुआ को बीर बाला के नाम से भी जाना जाता है। ये असम से बिलोंग करती थीं और इन्होंने भारत के स्वतंत्रता संग्राम में अपना अहम योगदान दिया। बीर बाला ने 1942 के क्विट इंडिया मूवमेंट में काफी बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया। इस मूवमेंट के तहत इन्होंने बारोंगबारी रीजन की महिलाओं की ग्रुप को लीड किया और ब्रिटिशर्स के खिलाफ उन सभी फीमेल वॉलंटियर ग्रुप्स के साथ मिलकर एक मोर्चा निकाला। इस मोर्चे का एक ही मुद्दा था और वो था British dominated Gohpur police station में ब्रिटिश सरकार भारत छोड़ो जैसे स्लोगन्स रेज करते हुए इंडियन फ्लैग को होइस्ट करना। हालाँकि बीरबाला अपने इस लक्ष्य में सफल नहीं हो पाई क्योंकि ब्रिटिश फोर्सेस ने इन्हें बीच रास्ते में ही रोक दिया। लेकिन ब्रिटिशर्स द्वारा रोके जाने के बावजूद वो अपने लक्ष्य के प्रति अटल रहीं। जब ब्रिटिशर्स को लगा कि धीरे धीरे अब सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल हो रही है, तब उन्होंने बीरबाला और उनकी महिला वॉलंटियर्स पर गोलीबारी शुरू कर दी और इस तरह इन्होंने देश प्रेम के लिए अपने प्राणों का बलिदान तक कर दिया। बीरबाला अपनी शहादत के समय केवल 18 वर्ष की थी। इनकी छोटी सी आयु में देश के लिए इनका बलिदान और समर्पण अपने आप में अतुलनीय है। बीरबाला के बाद हम जानेंगे लक्ष्मी सहगल के बारे में, जिनकी शौर्य गाथा भारत और सिंगापुर दोनों देशों में गाई जाती है। लक्ष्मी सहगल। कैप्टन लक्ष्मी सहगल अपनी वीरता के लिए प्रसिद्ध हैं। वैसे तो इनकी शिक्षा दीक्षा एक डॉक्टर के रूप में हुई थी, लेकिन इन्होंने स्वतंत्रता सेनानी बन देश की रक्षा की। लक्ष्मी सहगल के स्वतंत्रता सेनानी बनने का सफर सिंगापुर से शुरू हुआ। सिंगापुर में इन्होंने इंडियन इंडिपेंडेंस लीग में काफी एक्टिवली पार्टिसिपेट किया और साथ ही साथ वो वहाँ रह रहे भारत के माइग्रेंट लेबरर्स के लिए एक क्लिनिक चलाया करती थी। इसी दौरान उन्हें सुभाष चंद्र बोस के विचारों के बारे में भी पता चला। सुभाष चंद्र बोस अपनी इंडियन नेशनल आर्मी में एक विमेन रेजिमेंट भी बनाना चाहते थे जो भारत की आजादी के लिए लड़ सके। इसके बारे में पता चलते ही लक्ष्मी सहगल ने उनके साथ एक मीटिंग की और इस विमेन रेजिमेंट को हेड करने की इच्छा जाहिर की।
सुभाष चंद्र बोस तुरंत ही मान गए और लक्ष्मी सहगल को रानी लक्ष्मीबाई नाम से बनी इस रेजिमेंट का कैप्टन बनाया गया, जिस वजह से ये कैप्टन लक्ष्मी के नाम से काफी पॉपुलर हुई। लक्ष्मी सहगल ने खुद तो भारत के स्वतंत्रता संग्राम में काफी एक्टिवली पार्टिसिपेट किया ही, साथ ही साथ उन्होंने ब्रिटिशर्स के खिलाफ इस जंग में हजारों की तादाद में महिलाओं को इकट्ठा किया। इस जंग के तहत दिसंबर 1944 में लक्ष्मी सहगल और उनकी रानी ऑफ झांसी रेजिमेंट ने जापानीज आर्मी के साथ मिलकर बर्मा पर ब्रिटिश सरकार के खिलाफ अटैक किया। इसके बाद इनका प्लान नॉर्थ ईस्ट की तरफ से इंडिया में घुसना था और वहां से ब्रिटिशर्स को खदेड़ना था। लेकिन बैटल ऑफ इम्फाल के दौरान इनका सामना एक बड़ी ब्रिटिश फोर्स के साथ होता है, जिसके बाद लक्ष्मी सहगल को यहां से वापस लौटना पड़ता है। वापस लौटते वक्त इन्हें ब्रिटिशर्स ने 1945 में अरेस्ट कर लिया। इसके बाद इन्हें बर्मा जेल में कैद कर दिया गया। कुछ समय बाद 1946 में ब्रिटिशर्स ने उन्हें रिहा कर भारत की ओर वापस भेज दिया। भारत आकर भी लक्ष्मी सहगल ने इंडियन freedom struggle में पार्टिसिपेट करना नहीं छोड़ा और जैसा कि लक्ष्मी पहले से डॉक्टर थीं, आगे चलकर इन्होंने अपना जीवन लोगों की सेवा में गुजार दिया। लक्ष्मी सहगल ने एक मिलिट्री वुमेन और एक डॉक्टर दोनों ही रूप में देश की सेवा की। इन्होंने ब्रिटिशर्स के खिलाफ बंदूक भी उठाई और साथ ही साथ घायल सैनिकों की सेवा भी की। इनकी कहानी पूरे विश्व के लिए काफी प्रेरणादायी है। अब जानते हैं बिहार की एक साधारण सी गृहिणी तारा रानी श्रीवास्तव की कहानी, जिन्होंने अपना पूरा जीवन देश हित में लगा दिया। तारा रानी श्रीवास्तव। तारा रानी का जन्म सारण बिहार में हुआ। आगे चलकर उनकी शादी फुलेंदु बाबू से हुई और तारा रानी ने अपने पति के साथ मिलकर 1942 में महात्मा गांधी का क्विट इंडिया मूवमेंट ज्वाइन किया। उनके इस मूवमेंट को ज्वाइन करने का केवल एक ही मकसद था और वो था British controlled Siwan police station पर भारतीय झंडे को फहराना। अपने इसी मकसद को पूरा करने के लिए तारा ने आसपास की सभी महिलाओं को मोटिवेट कर इस मूवमेंट से जोड़ लिया। जब एक बड़ी संख्या में लोग उनके साथ आ गए तो तारा रानी ने अपने पति और सभी लोगों के साथ मिलकर सिवान पुलिस स्टेशन की ओर अपना मार्च शुरू किया। वो ये मार्च इंकलाब का नारा लगाते हुए कर रही थी। ब्रिटिश गवर्नमेंट को जब इस मार्च के बारे में पता चला तो उन्होंने उसे रोकने के लिए तारा रानी के ग्रुप पर गोलियां चलाना शुरू कर दी। इस गोलाबारी में तारा रानी के पति को भी एक गोली लग गई, जिसकी वजह से वहीं मौके पर ही उनकी मौत हो गई। लेकिन इतना सब कुछ होने के बाद भी तारा रानी ने इनकलाब बोलते हुए अपने मार्च को कंटिन्यू रखा। वैसे तो वो इस मार्च में सफल नहीं हुई, पर ऐसा कहा जाता है कि उन्होंने अपने मृत पति से भारत को आजाद कराने का वादा किया था और इसी वादे को पूरा करने के लिए उन्होंने अपनी लड़ाई तब तक जारी रखी जब तक भारत आजाद नहीं हो गया। तारा रानी के इस जज्बे को जितनी सलामी दी जाए उतनी कम है। उन्होंने अपनी घर गृहस्थी की चिंता छोड़ निस्वार्थ रूप से अपना पूरा जीवन आजादी की लड़ाई में व्यतीत कर दिया।
तारा रानी के बाद आइए बात करते हैं चिटागोंग की बहादुर स्वतंत्रता सेनानी प्रीतिलता वाद्देदर की। प्रीतिलता वाद्देदर। प्रीतिलता वाद्देदर का जन्म 5 मई 1911 को बंगाल के चिटागोंग में हुआ था, जो आज बांग्लादेश का हिस्सा है। ब्रिटिशर्स के खिलाफ प्रीतिलता ने एक रेवोल्यूशनरी ऑर्गेनाइजेशन दीपाली संघ को ज्वाइन किया। इस ऑर्गेनाइजेशन में महिलाओं को कई तरह के फाइटिंग टेक्निक्स सिखाए जाते थे। इन टेक्निक्स को सीखने के बाद प्रीतिलता बंगाल के रेवोल्यूशनरी सूर्य सेन की इंडियन रेवोल्यूशनरी आर्मी को ज्वाइन करना चाहती थी, लेकिन उन्हें इसको ज्वाइन करने की अनुमति नहीं दी गई, क्योंकि इस आर्मी में केवल पुरुषों को भर्ती किया जाता था। लेकिन फिर भी इन्होंने हार नहीं मानी और इस आर्म्ड ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करने के लिए काफी हार्ड मिलिट्री ट्रेनिंग ली। इस ट्रेनिंग में इन्होंने कई कॉम्बैटिंग स्किल्स सीखे। इस ट्रेनिंग के बाद उन्हें इंडियन रेवोल्यूशनरी आर्मी को ज्वाइन करने की अनुमति दे दी गई। इसके बाद प्रीतिलता को सात से दस मिलिट्री मैन का कमांड सौंपा गया और इन्हें पहाड़ताली यूरोपियन क्लब पर रेड का मिशन दिया गया। इस क्लब को रेड के लिए इसलिए चुना गया क्योंकि यहां पर ब्रिटिशर्स द्वारा भारतीयों को अपमानित किया जाता था। इस क्लब में ब्रिटिशर्स कई तरह से भारतीयों का फिजिकल और मेंटल एक्सप्लॉयटेशन करते थे और ब्रिटिशर्स ने इस क्लब के बाहर एक साइन बोर्ड भी लगाया हुआ था जिस पर यह साफ लिखा था, dogs and Indians not allowed. Pritilata Waddedar अपने साथियों के साथ एक पुरुष के भेष में क्लब पहुंच जाती हैं और ये लोग इस पर कब्जा कर लेते हैं। क्लब को फ्री करने के लिए ब्रिटिशर्स द्वारा उनके और उनके ग्रुप पर अटैक किया जाता है। इस मुठभेड़ में प्रीतिलता के कई साथी मारे गए और उन्हें भी एक गोली लग गई। गोली लगने के बावजूद उन्होंने ब्रिटिशर्स के सामने घुटने नहीं टेके, लेकिन प्रीतिलता के पास वहां से बाहर जाने का मार्ग नहीं था और ब्रिटिशर्स द्वारा उन्हें पकड़ा ना जा सके, इसीलिए उन्होंने साइनाइड का एक टैबलेट खाकर स्वयं की जान दे दी। तो ये थी प्रीतिलता वाद्देदर की कहानी कि कैसे उन्होंने ब्रिटिशर्स के खिलाफ लड़ाई की और साथ ही साथ भारत के मेल डोमिनेटेड सोसाइटी और समाज के रूढ़िवादी तत्वों पर भी करारा प्रहार किया। प्रीतिलता के बाद हम जानेंगे मणिपुर की प्रमुख स्वतंत्रता सेनानी पमई गाइडिनलियू के बारे में। पमई गाइडिनलियू। पमई गाइडिनलियू नागा जनजाति की स्वतंत्रता सेनानी थी जो पूर्वोत्तर भारत के मणिपुर से बिलोंग करती थी। पमई की गौरव गाथा पूरे सम्मान के साथ मणिपुर और आसपास के नागा रीजन्स में गाई जाती है। इन्होंने मात्र तेरह वर्ष की आयु से ही अपना जीवन भारत देश और नागा ट्राइब्स की रक्षा में व्यतीत करना शुरू कर दिया था। जब ये तेरह वर्ष की थीं, तब इन्होंने अपने कजन द्वारा लॉन्च किए गए हेराका मूवमेंट को ज्वाइन किया। ये मूवमेंट एक एथनो रिलीजियस मूवमेंट था। इस मूवमेंट का एक ही मकसद था और वो था ब्रिटिशर्स द्वारा नागाज पर किए गए एक्सप्लॉयटेशंस को रोकना। दरअसल ब्रिटिशर्स फोर्सफुली नागा ट्राइब के लोगों का क्रिश्चियनिटी में कन्वर्जन करने लगे थे और इसी को रोकने के लिए पमई ने यह मूवमेंट ज्वाइन किया।
पमेई को ज्वाइन करने के बाद धीरे धीरे ये रिलीजियस मूवमेंट एक पॉलिटिकल मूवमेंट बनता गया, जिसके तहत पमेई और इस मूवमेंट के अन्य मेंबर्स ब्रिटिशर्स को पूरी तरह से नागा रीजन से भगाना चाहते थे और वहां नागा राज्य स्थापित करना चाहते थे। इन्होंने ब्रिटिशर्स के खिलाफ गुरिल्ला युद्ध शुरू कर दिया। इस गुरिल्ला युद्ध के कई लक्ष्य थे, जैसे नागा ट्राइबल रिलीजन को रिवाइव करना, क्रिश्चियन कन्वर्जन्स को रोकना, ब्रिटिशर्स द्वारा लगाए गए हैवी टैक्सेस को अबॉलिश करना इत्यादि। और इन्हीं कारणों की वजह से पमेई और उनकी टीम ने ब्रिटिशर्स के विरोध में अपना आंदोलन शुरू किया। इस विद्रोह के तहत कुछ समय बाद पमेई और उनकी टीम ब्रिटिशर्स पर हावी होने लगी और ब्रिटिशर्स को जब ऐसा लगने लगा कि वो हार रहे हैं, तब उन्होंने पमेई को अरेस्ट करने की कोशिश की और उनके खिलाफ सर्च वारंट जारी किया। लंबे समय तक तो ब्रिटिशर्स उनकी खोज नहीं कर पाए, लेकिन 1932 में ब्रिटिशर्स ने उन्हें ढूंढ निकाला और उन्हें अरेस्ट भी कर लिया। अरेस्ट करने के बाद ब्रिटिश गवर्नमेंट ने उन्हें उम्र कैद की सजा सुनाकर जेल में बंद कर दिया। पमेई जब जेल में कैद थी, तब 1937 में जवाहरलाल नेहरू उनसे मिलने पहुंचे और उन्होंने उन्हें जल्द से जल्द रिहा कराने का वादा किया। इसके साथ ही साथ उन्होंने पमेई की वीर गाथा सुनकर उन्हें रानी की उपाधि भी दी। आगे चलकर उनकी ये उपाधि काफी पॉपुलर हुई। जवाहरलाल नेहरू ने अपना वादा पूरा भी किया और उन्नीस में भारत की आजादी के साथ ही पमेई को भी जेल से रिहाई मिली। उसके बाद पमेई ने अपना पूरा जीवन जेलियांग्रोंग ट्राइबल ग्रुप के विकास और उनके हक की लड़ाई में व्यतीत कर दिया। ये थी पमेई गाइडिनलियू की कहानी कि कैसे इन्होंने इतनी कम उम्र में अपने देश और कम्युनिटी दोनों की रक्षा की। कंक्लूजन। दोस्तों, भारत की आजादी में स्त्रियों ने हमेशा से ही एक अहम भूमिका निभाई थी, पर कहीं ना कहीं हमारे पेट्रियार्कल समाज में उनके द्वारा किए गए योगदान को उतना महत्व नहीं दिया जाता। स्त्रियां जो अपनी ममता, सहानुभूति और कोमलता के लिए जानी जाती थीं और जिन्हें हमेशा से घर के कामकाज में झोंक दिया जाता था और हमेशा से पुरुषों के पीछे चलना सिखाया गया था, उन्हीं स्त्रियों ने अंग्रेजों को कई मौकों पर धूल चटा दी थी। भारत की ये वीरांगनाएं काफी प्रेरणादायी हैं और उनसे हमें ये सीख मिलती है कि भले ही कितनी भी विपरीत परिस्थितियां हों, हमें अपने अंदर देश प्रेम की भावना जरूर जागृत रखनी चाहिए। तो दोस्तों, क्या आपने सुनी थी इन वीर स्त्रियों की कहानी? क्या आपको और ऐसी स्त्रियों के नाम और कहानियां पता हैं जिनके योगदान की चर्चा अक्सर नहीं होती? और आखिर क्या कारण थे जिसकी वजह से इन वीर स्त्रियों को उतनी इंपॉर्टेंस नहीं मिलती जितनी कि पुरुष स्वतंत्रता सेनानियों को मिलती आई है? अपनी राय कमेंट्स में जरूर शेयर कीजिए। StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।